आज के पाठ का शीशक है मेरे सक्षतकार डाक्टर राभ बिलाश शर्मा इस पाठ के अध्यन के उपरांत आप रिगवेद में वन्डिश श्रमक संस्कृती से परचित हो सकेंगे हिंदी जात यार उसकी सांस्रित की चेतना को समझ सकेंगे तथा आलोच की विवेक और विचार धरा के संबंद को जान सकेंगे डाक्टर रामिला शर्मा बहुपठ और बहुशुत विद्वान है उन्हें उनकी पुस्तकों के माध्यम से पढ़ने और साक्षात कार के द्वारा जानने में अंतर है पुस्तकों में जो बिंदु छूट गए थे या जिन पर कम प्रकास डाला गया था वे सब साक्षात कार में और अधिक इसपस्ट हुए है डाक्टर शर्मा की अलोचना का केंद्र 1857 का पहला स्वाधीन संग्राम है इसे ही वे अपनी अध्यन की धुरी मानते हैं सोई हुई हिंदी जात को जगाने का काम 1857 के प्रथम स्वाधीनता संग्राम ने ही किया था इसलिए नकेवल हिंदी गद्य की तमाम बिदाओं का आरंभ 1857 के बात होता है बलकि हिंदी नवजागरन की शुरुवात भी यहीं से होती है डाक्टर शर्मा का अध्यन बहुविद है अपनी अध्यन के दौरान दुनिया के तमाम ग्यात अग्यासरोतों का उप्योग वे अपनी मानिताओं की पुष्टी के लिए करते हैं हिंदी जात की सांस्क्रते की चेतना को लेकर वे बहुत चिंतित रहते थे अंग्रेजों का ब्रोद करने के कारण हिंदी को लगातार उपिक्षित किया गया था जिसके कारण हिंदी जात की कोई सांस्क्रते की चेतना उभर कर नहीं आ पाई इसलिए वे हिंदी जाती को संगठित करना चाहते थे उनकी मानिता थी कि जब मराठी, बंगला और तमिल इत्याद भाषाओं में जातिय संगठन है और राजों का बटवारा भाषाया आधार पर किया गया है तो हिंदी की जातिय भावना को दियान में रखकर हिंदी जातिकावी एक राज बनना चाहिए था एक राज बनानी के अपिक्षा हिंदी भाषी एक्षेत्र को अलग अलग राज्यों में बाटने के कारण हिंदी की जातिय चेतना भी विवाजित हुई हिंदी जाति में सांस्कृतिक चेतना का जो भाव है उसका कारण भी यही है राम बिलाज जी यही मानते हैं कि 1857 की पराजय के बाद जिस परकार नवजागरन की शुरुआत हुई उसके प्रोधा भारतिय नौहरिश चंद्र और आचार महाविर उपसाद दुवेदी हैं आचार दुवेदी ने हिंदी जाति को विग्यानिक चेतना दी जिसके आलोक में वो अपने को अतीत और वर्तमान का मुल्यागन करने में समर्थ हुई उस समय की पत्र-पत्रकाओं ने हिंदी जाती में जिस प्रकार राष्टिय चेतना का प्रसार किया उसके परिनमत सरूप एक और भाषा किया इसमेता के प्रते जागरूपता बढ़ी तो दूसरी और राजनितिक चेतना का भी प्रसार हुआ राम बिलाज जी माक्सवादी आलोचक है माक्स की अपरतिम कृति पूजी का अनुबाद करते समय उन्हें जो आधार सूत्र मिले उनके आधार पर उन्होंने रिगवेद का ध्यन किया और निश्कर से निकाला कि उसमें जो श्रमिक संस्क्रती है उसकी उपिक्षा की गई है जिसका प्रसार आज के समय में बहुत जरूरी है यह रिगवेद का धर्मादारित पाथ नहीं है बलके सामाज एक चेतना का पाथ है जिसकी अनिवारिता असद्दिक्ध है अब हम रिगवेद और श्रमिक संस्क्रती पर बात करेंगे डाक्रा रामिला शर्मा जैसे प्रख्यात मार्चवादी आलोजक ने जब एक साक्षातकार में सुईकार किया कि वे आज कल रिगवेद पढ़ रहे हैं तो हिंदी जगत में नई सुर्सुराहट शुरू हुई कि आप मार्चवादी भी वेद पढ़ रहे हैं कई अर्थों में यह सामानी बात नहीं थी लेकिन रामिलाज जी में यह साहस था कि उन्होंने उसे सुईकार किया जब उनसे दूसरा प्रशन किया गया कि आपको इसकी आफशक्ता क्या थी तब उन्होंने उत्तर दिया मैंने शुरुआत इस तरह की थी कि मार्च्स और एंगेल्स के चिंतन की दार्शनिक प्रश्ट भूमी की जानकारी प्राप्त की जाए इस सिल्षिले में उनकी मूल दर्शन युनानी दर्शन तक पहुँचा उस दर्शन की बहुत सी धारनाएं उपनिशदों में थी उन्हें खोशते हुए रिगवेद तक पहुँचना आनिवारे था मार्च्स और एंगेल्स की चिंतन के अलावा यदि हम दार्शनिक यथार्थवाद पर ध्यान किंद्रित करें तो रिगवेद, उपनिशद, प्राची निउनानी दर्शन फिर सत्रेमी सदी में बेकन और लौक की विचार अठारेमी सदी में फ्रांस में बहुत एक वाद का विकास अगली कड़ी की रूम में मार्क्स और एंगेल्स का बहुत एक बात दार्शनिक चिंतन के विकास की यह बहुत आकरशक रूप रेखा बनती है और यह सारा इतिहास केवल पुराने समय को समझने के लिए यह आवशक नहीं है वरन वर्तमान विचारधारा के विकास के लिए भी उतना ही आवशक है रिवेद में प्रिकृती पर विशेश बल दिया गया है उसी के बिविन रूपों की प्रशनसा इस आशे के साथ की गई है कि उससे प्राप्त प्रकाश, वायो और उर्जा के बल पर मनुश्य इस संसार में सो वर्स तक जीए है सो वर्स जीडे की कामना के लिए किसी ब्यापक सत्ता से प्राथना नहीं की गई ब्यापक सत्ता अगे लिए भ्रह्म शब्द का प्रियोग रिगवेद में नहीं मिलता या बहुत बाद में जाकर देखा जा सकता है रिगवेद कर्म मैं जीवन पर बल देता है इसलिए प्रकारांतर से वो श्रमिक संस्कृती की स्थापना करता है वह मनुश्य के श्रम करते हुए तथा अपने करतब्यों का निर्वहन करते हुए सो वर्स तक जीने की कामना की गई है जो संस्कृती श्रम की महत्ता को मानती हो उसमें कोई असपरश हो ही नहीं सकता इसलिए शूदर सब्द का प्रयोग केवल एक वार उसकी उतपत्ती के समंद में किया गया है शेज चगों पर न तो शूदर सब्द का प्रयोग किया गया है और न दासों का रिगवेद के रचना समय से पूर्व बहु देवोपासना पद्धति परचलित थी तथा यग भी किया जाते थे लेकिन रिगवेद के रचनाकाल में ये अप्रवर्ते ख्षिन होती गई ऐसे कई सुक्त हैं जिनका यग से कोई सम्मन्द नहीं है रिगवेद बहुदेवो पासना की जगे अद्वेतवाद पर बल देता है जहां एक देववाद तथा अद्वेतवाद होगा वहां कर्मकांड स्वतेही समाप्त हो जाएगा बाद में कर्मकांड और प्रोहितवाद के बढ़ने के कारण वेदों को अपॉर्शिय मानने की गोशना की गई और कहा गया कि वेदों को मनुष्य ने नहीं स्वयम ईश्वर्ने रचा है रामपलाजी एक प्रशन के उत्तर में इसका खंडन करते हुए कहते हैं रिगवेद के कभी भी स्वयम को लोकिक तासे परे नहीं मानते वास्तब में रिगवेद का यह लोक उसका सबसे सबल पक्ष है सौ वर्स तक वे इसी संसार में जीना चाते हैं सौ वर्स तक जीते हुए सूरी के दर्शन करना चाते हैं देद मनुष्य कृत नहीं हैं इश्वर कृत हैं उनको थोड़े से आदमी ही समझ सकते हैं इस परचार से पुरोहित वर्ग को लाव होता था पुरोहित वर्ग नहीं यह भ्रम पहला कर रिगवेद की चेतना और उसकी प्रगत शीलता को बादित कर उसे धर्म गरंत के रुप में परचारित किया जब उनसे पूछा गया कि रिगवेद की रिशियों और बौध दर्शन कों में क्या अंतर है तो उन्होंने उत्तर दिया बौध दर्शन में अनेक धारा हैं पर जिन धाराओं की प्रधानता है वे सब भाववादी हैं वे संसार को दुख का कारण मानती हैं या संसार की अस्तित को ही अस्विकार करती हैं या भाववाद समाज में विशेश का दिकारों का समरधन करता है संसार को छोड़ने और वेरागी का जीवन बिताने का लक्ष अनेक संपरदायें को नेताओं ने अपनाया है रिगवेद के कवियों का दिष्ट कोण यह लोकबादी है वो जीवन की सुकृती का दिष्ट कोण है इसलिए वो परवर्ती संसार वियों को धार नाव से कहीं अधिक प्रक्रशील है डाक्टर रामिला शर्मा ने रिवेद के संबन्द में फैले विविन बाद विवादों को शांत किया और उनका प्रामानिक उत्तर भी दिया अब हम हिंदी जात और उसकी सांसरतिक चेतना पर विचार करेंगे जाति को हमारे समाज में केवल जात बरादरी की रूप में ही देखा जाता है लेकिन रामिला शर्मा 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 जी का मत इससे भिन है वे जाति को राश्टिय पैंचान की रूप में लेते हैं और इसी अर्थ में वे हिंदी जात की आवधार ना को फैलाते हैं हिंदी जात यानि हिंदी बोलने वालों की अपनी एक जात और उसकी एक सांस्कृतिक चेतना वे मानते हैं कि जब तक जातिय चेतना की प्रतिनिष्ठा नहीं होगी तब तक सांस्कृतिक चेतना का विकास भी संभव नहीं है इसलिए राम बिलाजी एक प्रश्ट के उत्तर में अपनी चंता व्यक्त करते हुए कहते हैं हम लोग जो हिंदी बोलते हैं उनमें जातिय चेतना कम है बंगाल या महरास्ट या तमिल लाडू की अपेक्षा हमारे हिंदी भासी ख्षेतर में जातिय चेतना कम है इसका आया अर्थ नहीं है कि हम बहुत जादा राज्टिय भावना की तरफ बढ़ रहे हैं वास्तिविक्त आया है कि हमारे यहां का आदमी जात विरादरियों से बधा हुआ है वा ब्रह्मन के प्रश्ण पर या ठाकरों या शूद्रों या अगरी पिछडी जातियों के प्रश्ण पर एक होने का प्रियत्न करता है उसके बाद वा संपरदाय के प्रश्ण पर एक होने का प्रियत्न करता है बहुत प्रग्रशील हुआ तो कहेगा मैं भोजपुरिया हूँ, मैं अवद का हूँ, मैं हर्याने का हूँ ये जो जनपद हैं उनसे उसका लगाव है राम बिलाश जी का चिंता का कारण यह है कि जो हिंदी जाथ किसी भी इस्तरप्र दूसरों से कम नहीं है फिर वह पिछडी और असंगठित क्यों है इस प्रशन पर वे स्वेम विचार करते हैं और बताते हैं हिंदी भाषी इलाका भारत का सबसे बड़ा जाती इलाका है संख्या के विचार से हिंदुस्तानी जात दुनिया की सबसे बड़ी जातियों में गिनी जाएगी रिगवेद और महाभारत की रचना इसी प्रदेश में हुई है यहीं नदियों के किनारे वालमीक और तुलसी ने अपने अनुस्ठुप और चौपाईयां गाई है तांसेन और फयास खां, हाली, मीर, अकबर, गालेव, भारते इंदु, प्रेमचंद, निराला यहीं के रतन है ताज महल और विशुनात के मंदर यहीं के हातों ने गड़े है आलहा और कजली ने यहीं का आकाश गुजाया है 1857 में यहीं की धरती हिंदु और मुस्लमानों के खुन से सीची गई है जिस दिन यह विशाल हिंदी प्रदेशे को होकर नए स्वादिन जन्जीवन का निर्मान करेगा उस दिन इसकी संस्कृति एशिया का मुक उज्ज्वल करेगी किसानों और मजदूरों की एकता जो जन्जा की धुरी है वो दिन निकट लाईगी हिंदी और उर्दु के लेखकों को इस जन्जा के हितों को ध्यान में रखकर अपनी जातिय परंपरा के अनुसार लोकक्प्रिय भाषा और जन्वादी साहिति के विकास में आगे बढ़ना चाहिए इतनी संब्रत परंपरा के वारिस हिंदी परदेश को लगातार उपेक्षित और बिवाचित किया गया ताकि उसकी कोई जातिय पहंचान नहीं बन सके यह काम पहले अंग्रेजों ने किया और बाद में हमारी सरकारों ने स्वादीन भारत में भाषाई आधार पर अधिकान शराज्य बने लेकिन हिंदी परदेश नहीं बना बल्कि हिंदी परदेश को कई टुकड़ों में इसलिए बांट दिया गया कि उसकी एकता अंग्रेजी के प्रभुत्व को कम करेगी अंग्रेजी का प्रभुत्व सामराज जवादियों को कबच परदान करता है राम बिलाज जी अभी मानते हैं कि भारत का कुलीन वर्भ हमेशा अंग्रेजी का हिमाईती रहा है इसलिए उसकी नजर में हिंदी कभी आविजात्य वर्भ की भाषा नहीं हो सकती एक प्रशन के उत्तर में वे कहते हैं कि हिंदी के ब्रोध के दो मुख्य कारण है पहला तो यह कि 1857 में अंग्रेज़ों से लड़ने की जो मुख्य भूमी थी वह हमारी हिंदी प्रदेश की थी बंगाल में संगर्ष बहुत कम हुआ या नहीं हुआ पंजाब में संगर्ष नहीं हुआ या बहुत कम हुआ महराष्ट हैदरावाद और दक्षण के प्रदेश शांत रहे क्यों शांत रहे इसके अलग कारण है वास्तिक तईया है कि हिंदी क्षेत्र में और दिल्ली और लखनव और खास तोर पर अवद में जो बिकट संगर्ष चला और तीन साल तक हुआ संगर्ष चला वैसा संगर्ष भारत के दूसरे प्रांतों में नहीं चला उसका परिनाम यह हुआ कि अंग्रेजों ने बहुत अच्छी तरह जान लिया कि हिंदी वासी जाते जब तक विवाजित नहीं की जाएगी तब तक हम यहां सुरक्षित नहीं रहेंगे 1857 में पंजाब की अधिकारियों ने एक फर्मान निकाला था कि पंजाब की सरकारी नोकरियों में किसी हिंदुस्तानी को नहीं लिया जाएगा वह हिंदुस्तानी शब्द इंडियन का परियावाची नहीं था पंजाबी बंगाली लिया जाएगा और गैर हिंदुस्तानी लिया जाएगा हिंदुस्तानी सीमित अर्थ में था यानि हिंदी उर्दु बोलने वाला जो हिंदी जातिका अंग है उसको हम सरकारी नोकरी में नहीं लेंगे तो एक बात तो यहाँ कि जातियत आगे प्रति अंग्रेश बहुत सा तर्क थे दूसरे कांग्रेश की जो नीत है वा समराज जबाद के ब्रोध में सुसंगत रूप से करांतिकारी नहीं है राम विलाज जी के अपनी तर्क हैं उन तर्कों को समरत करने के लिए उन्होंने जो धारन दिये हैं उनसे किसी को आपते नहीं हो सकते यह तर्क कालपनिक नहोकर एतिहासिक हैं जिनकी सचाई असंदिग्ध है वे अपने तर्कों के प्रत्य हमेश्वा साबधान रहते हैं इसलिए उनसे असामत होती हुई भी उन्हें नकार नहीं सकते राम्बिला जी की चिंता यह है कि कभी हिंदी उर्दू के नाम पर और कभी बिविन बोलियों के अस्तित्व के नाम पर हिंदी जात की एकता को खंडित किया जाता रहा है यह मानते हैं कि जब तक पूरी हिंदी जात को उसकी संपून बोलियों के साथ एकनी किया जाएगा वे जानते हैं कि हिंदी जात कभी एक नहीं होगी, उनका कोई सांस्कृतिक संगठन नहीं बन पाएगा, और जब तक वे सुद्रन नहीं होगे, तब तक इसी प्रकार के आरोप लगते रहेंगे, और उनका उत्तर देने वाला कोई नहीं होगा, इसलिए वे मानते हैं कि आज क जातिय एकता काइम करने के लिए हिंदी भाषी जन आगे आम है, क्योंकि जातिय गठन को रोकने का आर्थ है भाषा और संस्कृति के विकास और सम्रद्धी को रोकना, जातिय गठन को रोकने का आर्थ है किसी जाती के अंदर विद्दिमान, राज सत्ता के जीवानियों को कुचलन, तमाम बिरोधों और आरुपों के बावजूद डाक्टर राबिला शर्मा अपनी जाती आवधाणा पर अडिग रहे और आजीवन हिंदी जाती के लिए अलग और संगठित विशाल राजी के सपने को साकार करने के प्रियत्म करते रहे वे मूलते अंग्री जी के प्राध्यापक थे लेकिन हिंदी को कमतर आगने तथा उसके अस्थित को बचाए रखने के लिए वे लगातार हिंदी में लिखते रहे उनके ग्रंथों को पढ़कर जाना जा सकता है कि ये बहुबुखी प्रतिवा के धनी तथा अथक परश्रमी रामिलाजी ने हिंदी के उन्ने के लिए कितना काम किया है उन्हें ये विश्वास था कि भविश्य में हिंदी जाति उनकी भावनाओं को समझेगी और एक होकर अलग राज्य के लिए संगर्श करेगी इससे नकेवल अंग्रीजी से मुक्त मिलेगी अपे तो सामराज्यवाती ताकतों का भी पतन होगा जो हमारी देश में पहले इस्ट इंडिया कंपिनी के नाम पर और अब तमाम तरह की कंपिनीयों को लेकर बेरोग टोक आ रही है अब हम आलोच की विवेक और विचार धारा के अंतर को समझ सकेंगे डाक्टर रामिला शर्मा मार्क्सवादी आलोचक थे उनकी आलोचना के केंद्र में मार्क्सवादी द्रिष्टे सदे बिदिमान रही है इसलिए वे अपनी खरी-खरी बातें कहने में कभी किसी से डरे नहीं न केवल गेर मार्क्सवादीयों के बलकि अपने ही मार्क्सवादी लोगों के विचलन का उन्होंने पूरी ताकत के साथ बुरूद किया इसके परिणाम सुरूप कई वार भी अपने ही संगठन में अकेले पड़ गए लेकिन वे मानते थे कि सवाल समू या अकेले होने का नहीं है यदि कहीं कुछ गलत है तो एक इमांदार आलोचक को उसका ब्रोद करना चाहिए एक प्रशन के उत्तर में वे कहते हैं इमांदार आलोचक को केवल एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो इमानदारी को न छोड़े अगर वो इमानदार बना रहे तो बाकी सब चीज़ दुरुस्त हो जाएंगी क्योंकि आलोचक का सबसे बड़ा धर्म इमानदारी है वो अपने धर्म से विचलित हुआ नहीं कि फिर समालना मुश्किल हो जाएगा उसके साथ ये उसकी बिवेचना भी मर जाएगी अपनी बिवेचना शक्त को बचाए रखने और उसे निरंतर धारदार बनाए रखने के लिए वे लगातार गलत बातों का ब्रोध करते रहे यही कारण है कि अपने ही प्रगरशील खेमे के यश्पाल, राहुल सक्रत्यायन, शिवदान सिंग चौहान, मुक्तिवोध और नाउमर सिंग उनकी आलोचना का शिकार बने अपने आलोचकिय बिवेच के कारण उनने कभी लोग का प्रियताब को सुईकान नहीं किया बलके एक रिशी की तरह अकेले पढ़कर भी वो आज के समय में दुरलव है, आलोचकिय बिवेक के सारे वे निरंतर शोध रत रहे, एक वार उन से पूछा गया कि आप अपने को मूलते आलोचक मानते हैं रचनाकार, कहनान होगा कि डाक्टर रामबला शर्मा ने अपने जीवन के आरमिक समय में कविताई भी लिखी थी, उनका चिर्चित का विसंग्रह, रूप तरंग, आज भी अपनी एत्यासिक भूमिका में महतुपून है, इस प्रशन का उत्तर देते हुए वे विस्तार से बताते हैं, कि इस प्रशन में आलोचक और रचनाकार को अलग अलग रखा गया है, रचना कई तरह की होती है, एक रचना विवेक के माध्यम से होती है, उसी हम विवेजना कह सकते हैं, दूसरी रचना भावबोध के सारे होती है, कल्पना के सारे होती है, वो अधिकतर कला में दिखाई देती है, जो कलात्मक रचना है, वही रचन बुरी बनी इसलिए उसके अंदर कहीं बिवेक छुपा हुआ है। इस प्रकार जो कलात्मक लेखक है वह भी बिवेक से काम लेता है। दूसरी तरफ जो आदि में बिवेचना करता है वह बिवेचना से प्रभावित करना चाहता है, भाशा सुन्दर रखना चाहता है, सारा लेख या पुस्तक ऐसे डंक से पाठक के सामने रखना चाहता है, कि सब कुछ आसानी से पाठक की समझ में आ जाए, आलोचना में भी कला होती है, और कला में आलोचना होती है, इसलिए दोनों पूर्टे अलालग नहीं है राम बिलाज जी का यह मानना है कि आलोचक के पास विवेक शक्त का होना बहुत आवश्यक है इससे ही वो रचना की अंदर प्रविश करता है और उन चीजों को रेखांकित करता है जो चीजें सीधे सीधे पाठक की समझ में नहीं आती हैं आलोचकी विवेक समझ्याओं पर लिखने वाला लिखक माना जाता था राम बिलाज जी ने पुस्तक लिखकर यहां बताया कि प्रेम चंद जिस समय साहित लिख रहे थे हमारे यहां बहुत से लोग कहते थे कि प्रेम चंद को तातकालिक समझ्याओं पर साहित न लिखना चाहिए इनका साहित तिकाउन होगा ये किसानों पर लिखते हैं किसानों की संगर्ष पर लिखते हैं जब महाजन न रहेंगे जमीदान न रहेंगे तो इनके साहित को कौन पूछेगा लेकिन अब आप देखेंगे कि प्रेमचंद आज भी तो नहीं लोग कप्रे हैं इस किताब को पढ़कर लोग प्रेमचंद पर उस समय अपुस्तक लिखी जब उनकी उम्र तीस वर्ष भी नहीं हुई थी लेकर अपने धारदार आलू चुकी विवेक से उन्होंने बड़े-बड़े आचार्यों की स्थापनाओं को खंडित करते हुए कहा कि किसान, मजदूरों और सामंतों के बारे मे प्रेमचंद की समझ ततकालीन राजनीतिग्यों से भी अधिक परिपक्व थी, इसके दो वर्ष बाद, उन्होंने अपने प्रियविशे 1857 और नवजागरन पर विचार करते हुए भारते इंदू पर पुस्तक लिखी, या पुस्तक नकीवर भारते इंदू की योगदान क को रिखांकित करती है, आप ये तूर, उन्नीसमी शताब्दी की हिंदी जातिकी समझियाओं को यथारत में रिखांकित कर, उन्हें दूर करने के लिए भारते इंदू और उनके मंडल के साहतिकारों के योगदान को निरूपित करती है, राम बिलाजी पर ये आरोप लगा साहतिकारों की कमियों को गिनाते हुए उन्हें साहतिकारों पर अधिक लिखा जो माक्सवादी नहीं थे, भारते इंदू, आचारी महार्यपसाद दुवेदी, अनिराला, बरंदावनलाल बर्मा, तथा अमरतलार नागर, आधि माक्सवादी नहीं थे, लेकिन उनके कोचे वैसिष्ट को जिस पकार राम बिलाजी ने रिखांकित किया है, उतना कोई दूसरा नहीं कर सका, ऐसे ही एक प्रशनका उत्तर देते हुए उन्होंने कहा, मैंने बहुत लोगों पर लिखा है, वे सब माक्सवादी नहीं है, जैसे निराला जी पर लिखा, वे एक दृष्टे है, एक समझने का तरीका है, और वह समझने का तरीका भी ऐसा नहीं है, कि अवा बिलकुल नपा तुला हो, और हर जगे उसी लीक पर चलो, उसमें काफी लचिलापन है, जैसे, माक्सवाद का एक सिद्धान्त है, कि चीजें गतशील होती है, इस्तर नहीं हो करता है, इसलिए वे यहवी मानते हैं कि बिवेक का विकास होता है, और मार्क्सवादी दृष्टे उस विकास में साहिक होती है, राम बिलाश जी के आलोचना, उनकी दृष्टे और आलोचकी बिवेक का अपरतिम नमुना है, वे जिस तर एक कृतिमें पैटते हैं, उससे लगातार पढ़ने और जानने की प्यास बनी रहती है तमाम आरूपों के बावजूद उनकी अंदर बैठा इमानदार आलोचक लगाता लिखाता रहा और वे आजीवन एक सुधियत देता की तरह साधना करते रहे निश्कर स्ते हम कह सकते हैं कि डाक्राम्बलाश शर्मा अपने साक्षात कारों में खुल कर अपना पक्षा रखते हैं ये साक्षातकार बिविन्ने विश्यों पर हैं लेकिन इस तत्थिकोरों ने स्वहिम स्युकार किया है कि अधिकान साक्षातकार करता हूंने माक्सवाद, माक्सवादी दृष्टे, आलोच की अभिवेक, अपने समय की रचनाकारों से ब्रोध के कारण, रिगवेद की और लेकिन राम इलाज जी कि अपनी विशेष्टा या है कि विवे अध्यन मनन और चिंतन के दोरान अपने को मांचते तो रहे, लेकिन विचारधारा से बिफ़त कभी नहीं हुए, विज्यानिक विचारधारा और आलोच की अभिवेक, आलोचक की दृष्टिको धारदार बन नहीं पूरार की कि विचारधारा और छुए, विप अपनी की विचारधारा और लेकिन विचारधारा से ब्लका सिलराधारिण शुए, विचारधार्श की विचार्थ告訴 यार्थर, विचारधारं, खynn ihanactory है, ये हैं